दर्शक साथियों, श्रोता बंधुगण, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी जो राजनीतिक पार्टियां हैं, ख़ास तौर से भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस पार्टी या कुछ और बड़ी पार्टियां, ये पार्टियां अगर मजबूत होती हैं, सत्तारूढ़ पार्टी के अलावा जो विपक्षी पार्टियां हैं अगर वो मजबूत होती हैं तो देश का लोकतंत्र भी मजबूत होता है। आज जैसे हालात चल रहे हैं उस पर कई तरह के प्रश्न चिन्ह लोकतंत्र की व्यवस्था पर भी लग रहे हैं। ऐसे में हम आज बात करेंगे पार्टी हाईकमान के पिछले दिनों के रवैये को लेकर क्या उथल-पुथल हुई और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं में किस तरह की सुगबुगाहट चल रही है। कांग्रेस पार्टी में पिछले दिनों के भीतर जो उथल-पुथल मची है उसे लेकर जो राष्ट्र प्रेमी लोग हैं, जो लोकतंत्र प्रेमी लोग हैं, वो एक सशक्त विपक्ष देखने के इच्छुक होते हैं। जहां तक हरियाणा प्रदेश का ताल्लुक है, यहाँ भले ही दो तीन खेमे राजनीतिक हो सकते हैं कांग्रेस में, लेकिन हुड्डा खेमा पार्टी हाईकमान पर अब भी भारी पड़ता दिखाई पड़ रहा है। आज की इस वस्तुस्थिति को समझने के लिए हमें पार्टी के आंतरिक मंच पर नित नए हो रहे नाटकीय घटनाक्रम की तह में जाना होगा। तो मैं नरेश कौशल, दैनिक Arth Parkash मीडिया ग्रुप की ओर से इस राजनीतिक विश्लेषण पर कांग्रेस की आंतरिक जो कलह है उसको लेकर हम ये बातचीत कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कलम और पत्राचार तक सीमित इस मूक दंगल में जहां कुछ दिग्गज नेता हाईकमान के महाकोप का शिकार बन गए थे, वहीं हरियाणा के भूपिंदर सिंह हुड्डा सरीखे जो नेता हैं वो अपनी मनमर्जी से अभी भी खुले घूम रहे हैं, या कहें कि पार्टी हाईकमान की ओर से शायद उनको अभयदान मिला हुआ है। पार्टी के तेईस वरिष्ठ नेताओं द्वारा करीब दो सप्ताह पूर्व एक चिट्ठी के माध्यम से पार्टी हाईकमान को दी गई एक सलाह, जिसे हम ये कह सकते हैं कि एक नेक सलाह, वही सलाह इस महाकलह की समझो आहुति ही बन के रह गई।
हुड्डा हाईकमान को नेक सलाह देने वाले तेईस पत्र प्रेषकों में शामिल थे। यह भी सर्वविदित सत्य है कि पत्र लिखने वाले इन वरिष्ठ नेताओं में भूपिंदर सिंह हुड्डा के दुख सुख के साझीदार कपिल सिब्बल, अशोक गहलोत, आनंद शर्मा, पृथ्वीराज चौहान और राजिंदर कौर भट्टल और सबसे बढ़कर गुलाम नबी आज़ाद भी शामिल थे। इतना ही नहीं, इनमें देश के उत्तर और दक्षिण की दो मुखर आवाज़ें रही, यानी कि मेरी मुराद है मनीष तिवारी जो पंजाब से सांसद हैं और शशि थरूर जो केरल से सांसद हैं, वो भी इन पत्र लिखने वाले लोगों में शामिल थे। पत्र लेखकों की हिमाकत से खफा हाईकमान ने श्रीमती गांधी ने यानी कि राज्यसभा में पार्टी के संसदीय दल के नेता गुलाम नबी आज़ाद और उपनेता आनंद शर्मा के पर कतरने के इरादे से अपने विश्वस्त सहयोगी यानी कि पूर्व केंद्रीय मंत्री जयराम रमेश उनको पार्टी का मुख्य सचेतक बना दिया गया। जबकि लोकसभा में अक्सर सक्रिय देखे गए शशि थरूर और मनीष तिवारी की उपेक्षा के उद्देश्य से एक युवा नेता गौरव गोगोई को लोकसभा में उपनेता तैनात कर दिया गया। यहाँ यह भी स्मरण करा दें कि वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल और गुलाम नबी आज़ाद उन दिग्गज नेताओं में शामिल हैं जिन्होंने न केवल पत्र लिखकर बल्कि सार्वजनिक तौर पर भी श्रीमती गांधी को यानी कि पार्टी हाईकमान को यह सलाह दी थी कि नेतृत्व में, पार्टी के नेतृत्व में परिवर्तन किया जाए और लोकतांत्रिक व्यवस्था के अनुसार पार्टी के चुनाव करवाए जाए। जब पार्टी हाईकमान के क्रोध की आंच उत्तर प्रदेश तक पहुंची तो जितिन प्रसाद और राज बब्बर इसकी पहली कैजुअल्टी या कहें इसकी चपेट में आ गए, क्योंकि प्रदेश में चुनाव के लिए गठित समितियों में उनके नाम नदारद थे।
उत्तर प्रदेश के उन नौ नेताओं ने वरिष्ठ नेताओं की अनदेखी का नोटिस लिया जो पार्टी से पहले ही निष्कासित किए जा चुके हैं। तेईस नेताओं के 24 अगस्त को दिए गए पत्र के बाद अब 25 सितंबर को उत्तर प्रदेश के उन नौ संतुष्ट नेताओं द्वारा श्रीमती गांधी को प्रेषित पत्र जो है वो सार्वजनिक हो गया था। यह संयुक्त पत्र तो तेईस वरिष्ठ नेताओं के पत्र से भी कहीं बढ़कर बम पत्र साबित हुआ। उत्तर प्रदेश के नेताओं ने तो बेबाक और मुखर होकर पार्टी की अध्यक्ष श्रीमती soniagandhi को उपदेशात्मक सलाह देकर ये कहा कि वो पार्टी या परिवार के मोह से ऊपर उठकर लोकतांत्रिक परंपराओं को बहाल रखें। और इस पत्र के लेखकों ने पूर्व सांसद, इन लेखकों में पूर्व सांसद जो थे उनमें संतोष सिंह, सत्यदेव त्रिपाठी और नेकचंद पांडे जैसे वरिष्ठ नेता भी जो है वो शामिल थे। चलिए अब मूल विषय पर फिर आते हैं। पार्टी हाईकमान द्वारा कथित बागियों के विरुद्ध खोली गई तीसरी आंख के प्रकोप से में जो है हताहत होने से भूपिंदर सिंह हुड्डा साफ बच निकले। कार्य समिति की बैठक में श्रीमती soniagandhi को पूर्णकालिक अध्यक्ष चुने जाने तक छह माह के लिए अध्यक्ष पद पर बने रहने की झंडी दिए जाने के तुरंत बाद जब पत्रकारों ने तेईस नेताओं की चिट्ठी बाबत हुड्डा से प्रश्न किया तो उन्होंने तपाक से उल्टा पूछा, कौन सी चिट्ठी? इतना ही नहीं, पत्र लेखक नेताओं में शामिल रहे हुड्डा ने स्पष्ट शब्दों में कहा कि न केवल श्रीमती soniagandhi बल्कि rahulgandhi और priyankagandhi जो है वो उनकी नेता है। यहाँ पर यह स्मरण कराना भी बहुत आवश्यक है कि ये वही भूपिंदर सिंह हुड्डा हैं जिन्होंने पिछले वर्ष हरियाणा के विधानसभा चुनाव के दौरान उससे पार्टी कुछ समय पूर्व चुनाव से पार्टी हाईकमान को अपनी विद्रोही आंखें दिखाते हुए रोहतक में कांग्रेस के अधिकतर विधायकों को लेकर एक परिवर्तन रैली कर डाली थी।
वक्त की नज़ाकत और हुड्डा के सियासी वजन को भांपकर हाईकमान ने 2019 के विधानसभा की चुनाव की जो कमान है वो हुड्डा को ही सौंपने में अपनी भलाई समझी थी। पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व यह एहसास अब भी रखता है कि हरियाणा में अब भी 10 वर्ष के शासनकाल में अपनी व्यक्तिगत गहरी पैठ जमा चुके हुड्डा मजबूत स्थिति में हैं। राजनीतिक प्रेक्षकों का तो यहाँ तक मानना है कि सियासी समुद्र में भले कितना तूफान मच जाए, राज्य कांग्रेस के 30 में से कम से कम 23 या 24 विधायक तो हुड्डा की पतवार को ही संभाले रखेंगे। ऐसे में हाईकमान का हुड्डा को अभयदान मिला है या कि यह हाईकमान की वक्त की कोई मजबूरी है, इसका पता चलेगा जब पार्टी हाईकमान का पूर्णकालिक अध्यक्ष के लिए चुनाव होने का खेल होगा, ये पत्ते उसी वक्त खुलेंगे। तो ये थी हमारी आज कांग्रेस पार्टी को लेकर, उसकी लोकतांत्रिक जो आंतरिक व्यवस्था जो है बिगड़ी हुई उसको लेकर और इससे जुड़े हुए हरियाणा की सियासत को लेकर बातचीत। फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।